असलावने को क्लास री हावर यू आज 29 जन्मी है फ्राइडे आज का मारा लेक्चर है मैट्स का अपने नोट्स ओपन करने पेज नंबर 131 प्रिवियस लेक्चर में हमने पार्ट 4 कर लिया था इसके कॉस्चन A से D तक कम्प्लीट कर लिये थे आज हम पार्ट 5 स्टार्ट करेंगे इस got Slave in your notebook using complete statement statement को पट आवे हम question करेंगे ये question आपने कोपीज़ फ़र करेंगे है A से D तक question करेंगे हम आपने आज का date लिखना है date लिखनी है class लिखनी है statement लिखने है solve in your notebook and complete First question है, हमारे पास If 8 children buy tickets for the zoo and each ticket cost रुपीस 12 आठ बच्चे टिकिट्स खरीद ने जू गए टिकिट्स खरीदी उन्होंने and each ticket कोस और हर एक टिकिट जो थी एक टिकिट की कोस थी 12 रुपीस एक टिकिट 12 रुपीस एक टिकिट 12 रुपी के थी आठ बच्चे चिडिया घर में गए थे और एक टिकिट जो है 12 रुपी की है how much must they pay all together आठ बच्चों ने जब टिकिट्स करी दी तो उन्होंने टोटल कितने रुपीस पे किये ये कुस्चन है solution में आप लिखेंगे each ticket कोस रुपीस 12 एक टिकिट की कोस थी 12 8 चिल्डन बाइ टिकिट्स आठ बच्चों ने टिकिट्स खरीदी एक टिकिट की कोस को multiply कर देंगे 8 से क्योंकि 8 बच्चे थे और एक टिकिट की कोस 12 थी 12 multiply by 8 96 second question है Sam Space Walker 22 flowers 4 रुपीस 32 Space Walker ने flower खरीदे flower की कीमत थी 32 sugar for रुपीस 54 sugar खरीदी sugar की प्राइस थी 54 and a new table cloth for रुपीस 81 and a new table cloth की प्राइस थी 81 how much does he spend all together उसने इन तमाम चीजों पे कितना खर्च किया ये बताना है आप लिखेंगे Sam Space Walker बाइस फ्लावर फ्लावर उसने खरीदे 32 के sugar 54 की टेबर रुपीस 81 तमाम मैल्यूस को हम प्लास कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि उसने तीनों चीजों के कितने खर्च की है 32 प्लास 54 प्लास 81 2 प्लास 4 6 6 प्लास 1 7 5 प्लास 3 8 8 प्लास 8 16 रुपीस 167 तीनों मैल्यूस को हमने प्लास की हमारे पास आंसर आया रुपीस 167 सेकिंड कुछटन है हमारे पास मरियम बोट आप बुक आपाउट कम्प्यूटर फूर रुपीस 210 मरियम ने कम्प्यूटर की बुख रिदी जिसकी प्रास थी 210 She gave the salesman 300 रुपीस इसने salesman को 300 रुपीस दीए 300 रुपीस का नोट दीए How much change did she get इसने से कितना चेंज वापिस किया ये बताना है आप देखना है मरियम बोट आप बुक उसने बुक खरीढ़े चिसकी प्रास थी 210 you gave salesman और salesman को उसने दिये 300 रुपीज का नोट चेंज जी गए उसने कितने वापिस की अब 300 से 210 लेस कर देंगे माइनस कर देंगे तो हमारे पस जो अंसर आएगा وہ चेंज का आजाएगा कि उसने कितने चेंज उसे वापिस किया 300 माइनस 210 0 माइनस 00 जिरो में से 1 माइनस नहीं होता 3 से इसने 1 केरी ले लिया ये वैली होगी 10 10 माइनस 1 9 यहां पे 2 रहा गया था 2 माइनस 2 0 होता है 90 आंसर आया चेंज जो उसने वापिस दिया वह 90 रुपीस का था यह कोश्चन आपने कोपीस पर करने हैं और इसकी तरह से प्रैक्टिस भी करनी है है आप्रैक्टिस दो मेंस सिर्म पर जनदे करने हो हैं तो प्रैक्टिस गर जवरा करने हैं edeक्ट फोह ये खा मइनस का व्राएंड़ व. कैंशन ख....